नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ बहुत ही बढ़िया सी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। कभी-कभी क्या होता है ना, अचानक से मेहमान आ जाते हैं और हमें उनके लिए खाना बनाना पड़ता है। पर कभी-कभी तो क्या आता है ना कि अचानक से मेहमान आ जाते हैं ना तो हमें समझ में नहीं आता है कि हम क्या बनाएं। तो आज मैं आपके लिए इतनी बढ़िया सी लास्ट मिनट पे भी बनने वाली ये थाली शेयर करने जा रही हूँ। ये मेहमानों के लिए ख़ास थाली है, आप अपने लिए भी बना सकते हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है। पर ख़ास करके अगर मेहमान आने वाले हों या अचानक से आ गए हो ना, तो आप ये थाली बना सकते हैं। बहुत ही बढ़िया थाली है। इसमें दाल से लेकर रायता, रायता से लेकर सूखी सब्जी और मीठा भी है इसमें। तो यानी कि ये ऑल इन वन थाली भी आप इसे कह सकते हैं। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार और लास्ट मिनट में भी बन जाए ऐसी ये थाली है। तो चलिए सबसे पहले हम बनाएंगे बढ़िया सी एक दाल। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं, उसके लिए ना आपको ज़्यादा कुछ भी नहीं करना, ये बहुत ही सिंपल तरीके से बन जाती है और खाने में तो क्या ही बताओ, इसका स्वाद इतना बढ़िया है ना, आपको मज़ा ही आ जाएगा। तो हम इसे सिंधी में ना साई भाजी कहते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, चना दाल ले लेनी है। इसे आपको ना चार से पाँच घंटे या फिर आप इसे रात भर भी भिगो के रख सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए कुकर में मैंने एक चम्मच तेल डाल दिया है और एक चौथाई चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट, एक कटा हुआ प्याज, दो कटी हरी मिर्ची, एक कटी हुई गाजर, एक कटा हुआ आलू और एक कटा हुआ टमाटर। ये सारी सब्जियां ना आपको एक साथ ही डाल देनी है और इसे आपको अच्छे से भून लेना है। जैसे कि मैंने आपको कहा कि आप लास्ट मिनट पर, मतलब अचानक से मेहमान आ गए तब भी आप ये बना सकते हैं। तो काफ़ी जल्दी से और काफ़ी झटपट से बन जाती है। और ये एक कप चना दाल थी जिसे मैंने भिगो के रख दिया था। तो बस ये चना दाल डाल देंगे। इसी के साथ ना ये दो कप जितनी पालक को मैंने अच्छे से पानी से वॉश करके काट लिया था, तो ये भी डाल देंगे और इन सभी को ना एक मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं अच्छे से भून लिया। अब इसके अंदर स्वाद अनुसार नमक, इसी के साथ ना आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और इन सभी को अच्छे से मिलाते हुए एक से दो मिनट तक पकाएंगे। मसाले और नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं, मैंने इतने डाले हैं। अच्छे से मिलाने के बाद अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ पानी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसके अंदर ना तकरीबन एक ग्लास जितना पानी डाला है और अच्छे से देखिए इस तरह से मिला लिया है। और मिलाने के बाद एक कप जितना, एक से दो कप जितना और पानी डाला है। अच्छे से मिलाने के बाद कुकर का ढक्कन दे देंगे। तीन से चार सीटी आने तक पका लेंगे। तीन से चार सीटी आ गई है, पूरा प्रेशर ख़त्म हो गया है। इसे अब आपको क्या करना है, थोड़ा सा मैश कर लेना है। तो आप करछी से भी कर सकते हैं और इस तरह से मैशर, जैसे हम पाव भाजी को मैश करते हैं ना, बस उस मैशर से भी आप इसे कर सकते हैं। ज़्यादा नहीं करना है, बस हल्का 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 ही करना है, क्योंकि क्या है देखिए आ-, आसानी से मैश हो जाएगा क्योंकि सारी चीज़ें पकी हुई है। तो ज़्यादा मैश ना करें, बस हल्का सा मैश कर लीजिए एक से दो मिनट के लिए। और देखिए कुछ ये इस तरह से है। अब इसके ऊपर एक तड़का लगाया जाता है जिससे इसका जो स्वाद है और डबल हो जाता है। उसके लिए गैस को ऑन कर ले, एक छोटा सा पैन या तड़का पैन रख दें। इसमें आपको डाल देना है सिर्फ एक चम्मच तेल, आप घी भी डाल सकते हैं। जैसे ही गर्म हो जाए एक चौथाई चम्मच जीरा, चुटकी भर हींग, छः से दस लहसुन को इस तरह से काट कर डाल दें और इसे थोड़ा सा भून लें।
जैसे लहसुन का कलर थोड़ा सा चेंज हो जाए तो इसके अंदर आपको आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देना है और जैसे ही लाल मिर्च पाउडर डाल देना तुरंत ही गैस को बंद कर ले और ये तड़के को आपको ये दाल के अंदर डाल देना है और अच्छे से मिला लेना है। तो ये तैयार है बढ़िया सी, कह लीजिए ये साई भाजी या आपकी भाषा में दाल, बहुत ही टेस्टी लगती है। चलिए बना लेते हैं अब भिंडी प्याज। काफ़ी झटपट से भी बन जाएगा और टेस्टी भी और सूखी सब्जी भी हो जाएगी थाली में। उसके लिए कढ़ाई में सिर्फ आपको एक चम्मच तेल डालना है, ज़्यादा नहीं, एक चम्मच तेल। भिंडी को मैंने गोल गोल टुकड़ों में काट लिया और प्याज को लंबा, तो यहाँ पर मैंने तीन प्याज को लंबा काट लिया। तो बस तेल जैसे ही गर्म हो जाए ना तो ये लंबे प्याज कटे हुए आपको कढ़ाई पैन में डाल देने हैं और इसे भूनना है। तो प्याज को एकदम आपको लाल नहीं करना है, बस हल्का सा लाल करना है। तो थोड़ा थोड़ा भून लें। आप देख सकते हैं प्याज बिल्कुल हल्का सा लाल हो गया। ज़्यादा आप लाल करेंगे ना तो फिर क्या होता है, जब खाते हैं तो ऐसा लगता है कि ये जली हुई सब्जी है, क्योंकि सूखी सब्जी है ना, इसलिए ऐसा ना करें, बस हल्का प्याज लाल हो जाए तो ये कटी हुई टुकड़े जो है ना भिंडी के वो आपको डाल देने हैं। एक से दो मिनट तक इन सभी चीज़ों को, दोनों को आपको अच्छे से भून लेना है और इसे ढककर धीमी आंच पर तीन से चार मिनट तक पकाना है ताकि जो भिंडी है वो पक जाए। यहाँ पर देखिए तीन से चार मिनट होगा और तीन से चार मिनट आपको इसे धीमी आंच पर यानी कि लो फ्लेम पर पकाना है। भिंडी अच्छे से पक गई है। अब इसके अंदर हम डालेंगे आधी चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, स्वाद अनुसार नमक। मसाले और नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। अच्छे से इन सभी को देखिए इस तरह से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक चौथाई चम्मच आमचूर का पाउडर। इससे काफ़ी ये चटपटी सब्जी हो जाएगी, खाने में भी इतना मज़ा आ जाएगा ना आपको। अच्छे से मिला ले, एक से दो मिनट तक और पकाए ताकि सारे मसाले अंदर तक चले जाएं और ये भिंडी प्याज की सूखी सब्जी बनकर भी तैयार है। चलिए बना लेते हैं रायता। तो बूंदी का रायता तो हम हर बार बनाते रहते हैं, आज बनाएंगे शिमला मिर्च का रायता। आपको भी कुछ अलग बनाने को मिल जाएगा और मेहमानों को भी कुछ अलग खाने को मिल जाएगा। ये इतना टेस्टी लगता है ना, उसके लिए पैन में सिर्फ आधी चम्मच तेल डालना है। जैसे ही गर्म हो जाए एक चौथाई चम्मच राई, चुटकी भर हींग, हल्का सा इसे भून लेना है। अब एक बारीक कटा हुआ प्याज डाल देना है और इसे भी भून लेना है। प्याज को लाल नहीं करना है, बस हल्का सा गुलाबी हो जाए तब तक ही भूने। उसके बाद देखिए एक बड़ा सा शिमला मिर्च मैंने ले लिया था, यानी कि कैप्सिकम। इसे मैंने अच्छे से वॉश करके बारीक टुकड़ों में काट लिया था। बस तेज़ आंच पर इसे भूनना है, इसे आपको पूरा नहीं पकाना है, क्रंची ही रखना है। तो एक मिनट के लिए तेज़ आंच पर यानी कि हाई फ्लेम पर भून ले। उसके बाद दो बारीक कटी हरी मिर्ची डाल दें और इसे भी भून लें। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ स्वाद अनुसार नमक, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, क्योंकि हरी मिर्ची भी डाली है ना, इसलिए मैंने लाल मिर्च पाउडर कम डाला है। अच्छे से मिला लेना है और अब हम गैस को बंद कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर मैंने दो कप दही ले लिए। ये घर की जमाई हुई फ्रेश दही है, आप मार्केट की भी ले सकते हैं। इसे हमने थोड़ा सा फेंट लिया ताकि ये स्मूथ हो जाए। उसके बाद एक चौथाई चम्मच इसके अंदर काली मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा काला नमक डाल देंगे, अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक कप जितना पानी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने एक कप जितना पानी डाल दिया और पानी मैंने मटके का ही डाला है। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे और जो अभी हमने शिमला मिर्च को पकाया था ना, शिमला मिर्च प्याज को वो डाल देना है और इसे फिर से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे मिक्स कर लिया और लीजिए तैयार है ये बढ़िया सा रायता। अब इसे फ्रिज में रख दीजिए और ठंडा ठंडा सर्व कीजिएगा। तो चलिए बना लेते हैं बढ़िया से बैंगन फ्राई। ये इतने मसालेदार और टेस्टी बैंगन फ्राई बनते हैं ना, ऐसे ही खाने में इतने बढ़िया लगते हैं ना। उसके लिए यहाँ पर देख सकते हैं मैंने दो लंबे वाले बैंगन ले लिए हैं। ऐसे मैंने पानी से अच्छे से वॉश कर लिया है। इसके ऊपर का डंठल इस तरह से निकाल लेना है। डंठल निकालने के बाद इसे बीच से कट करना है और इसमें देखिए इस तरह से निशान कर लेना है। ये निशान इसलिए किए जाते हैं ताकि अंदर तक अच्छे से ये पके। निशान करने के बाद एक टुकड़े में से हमें दो टुकड़े कर लेने क्योंकि ये काफ़ी बड़े हैं बैंगन। अब यहाँ पर इस देख सकते हैं बैंगन को ना हमें फ्राई करना है तो बिल्कुल कम तेल में ही करेंगे। तो मैंने तेल गरम करने रख दिया है और ये बैंगन में मैंने नमक डालकर अच्छे से मिला लिया है। मिलाने के बाद इसे 10 मिनट के लिए हम ऐसे ही रख देंगे। तो यहाँ पर जब तक इसे रेस्ट मिल रहा है ना, यहाँ पर जो मैंने तेल गरम करने रख दिया था तो इसी में ना हम पापड़ पहले फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक मैंने पापड़ ले लिया, ये उड़द दाल का पापड़ है। तो बस इसे हमें बीच से मैंने तोड़ लिया ताकि आसानी से फ्राई हो जाए। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने पापड़ को अच्छे से फ्राई कर लिया है दोनों तरफ से। तो बस इसे निकाल लेंगे। दस मिनट हो गए हैं ऐसे नमक में रखते हुए बैंगनों को। तो 10 मिनट के बाद बस ये बैंगन के टुकड़े हम तेल में इस तरह से डाल देंगे और नीचे से इसे पकने देंगे। जैसे ही पक जाए तो इसे पलट लेना है और पलटने के बाद ना देख सकते हैं इस तरह से सारे बैंगन को आपको पलट लेना है और बस इसे अभी हमें दबाना है, इस तरह से प्रेस करना है ताकि क्या अंदर तक अच्छे से फ्राई हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे आप इसे प्रेस करें यानी कि दबाएंगे ना तो थोड़े से छींटे उड़ेंगे, तो ध्यान रखिएगा। दोनों तरफ से अच्छे से पक गए हैं तो बस इसे हमें निकाल लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इस तरह से इसे निकाल लिया है सारे बैंगन को। बनाना काफ़ी आसान है और ये खाने में भी बहुत टेस्टी लगते हैं, साथ ही साथ हेल्दी है। अब इसके ऊपर हम डालेंगे थोड़ा सा धनिया पाउडर। देख सकते हैं गरम गरम में आप डाल दीजिएगा। थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। नमक तो हमने पहले से ही बैंगनों में लगा लिया था तो नमक हम नहीं डालेंगे। चटपटे के लिए हम इसके अंदर डालेंगे थोड़ा सा आमचूर का पाउडर। तो यहाँ पर तैयार है ये बढ़िया से बैंगन फ्राई। चलिए बना लेते हैं चावल, वो भी छोटे चावल बनाएंगे, इतने खिले खिले ना। तो यहाँ पर ना मैं तो छोटे चावल ही इस्तेमाल करती हूँ, आप चाहें तो जो भी इस्तेमाल करते हैं घर पर वो बना सकते हैं। तो ये मैंने एक कप चावल ले लिए, इसे मैंने अच्छे से तीन से चार पानी से वॉश कर लिया है। और वॉश करने के बाद आप चावल कढ़ाई में बनाते हैं या मेरी तरह पैन में जो भी बर्तन में बनाते हैं, बस गैस को ऑन करके वो बर्तन रख दीजिए। और इसके अंदर मैं डाल रही हूँ दो कप जितना पानी। एक कप चावल में दो कप आपको पानी डालना है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं पानी डालने के बाद अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ स्वाद अनुसार नमक और इसी के साथ आधी छोटी चम्मच घी। आप घी भी डाल सकते हैं या फिर तेल भी, जो आपको समझ में आए या पसंद हो। तो यहाँ पर इसे डालने, दोनों डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब इसके अंदर हम चावल डाल देंगे। पानी नहीं डालना है, सिर्फ चावल ही डालना है क्योंकि पानी हमने पहले से ही पैन में डाल दिया है।
तो बस चावल देखिए इस तरह से ऐड करने के बाद इसे हमें खुला ही पकाना है। जब तक इसका पानी सूख जाए, चावलों का पानी सूख जाए तब तक। तो तकरीबन आपको इसे ना इसे खुला ही पकाना है और पकने में पाँच से छः मिनट लगेंगे। तो बीच बीच में चलाते भी रहना है। आप देखेंगे कि धीरे धीरे जो चावलों का पानी है ना वो सूखता जा रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तकरीबन पाँच से छः मिनट हो गए हैं। चावलों के बीच में बस थोड़ा सा ही पानी रह गया है। तो बस एक बार देखिए इस तरह से मिला लेना है और मिलाने के बाद गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर लेना है, यानी कि बिल्कुल धीमी आंच कर लेनी है और धीमी आंच पर इसे ढककर आपको पाँच मिनट तक पकाना है। अब यहाँ पर आपको बिल्कुल धीमी आंच पर पकाना है। अगर आप तेज़ आंच पर पकाते हैं तो नीचे से चावल जल सकते हैं, इसलिए बिल्कुल धीमी आंच पर पाँच मिनट तक पका लीजिए। जैसे ही पाँच मिनट हो जाए तो ढक्कन को हटा लें और आप देख सकते हैं कितने बढ़िया ये खिले खिले चावल बने हैं। तो जब भी आपको एकदम खिले खिले चावल बनाने हो तो इस मेज़रमेंट से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चावल पककर तैयार है, अब हम गैस को बंद कर लेंगे और इसे ढककर ऐसे ही पाँच से दस मिनट के लिए रख देंगे। इसलिए ऐसे आपको रखना है। इससे क्या होगा ना, और ये खिले खिले चावल हो जाएंगे। तो गैस को बंद कर ले और इसे पाँच से दस मिनट के लिए ऐसे ही रख दें। चावल बनकर तैयार है। चलिए अब बना लेते हैं मीठा, वो भी इतना बढ़िया और हेल्दी ना। उसके लिए आपको कढ़ाई में डाल देना है सबसे पहले घी और इसी के साथ में जैसे ही घी गर्म हो जाए इसके अंदर आपको डालना है एक कप गेहूं का आटा और इसे आपको अच्छे से भूनना है। तो पहले मैंने थोड़ा सा घी डाला था, अब मैंने फिर से थोड़ा सा घी डाला है। टोटल मैंने इसके अंदर ना आधा कप जितना घी डाला है। अच्छे से ना आपको इसे भूनना है आटे को घी के अंदर धीमी आंच पर तकरीबन चार से पाँच मिनट के लिए। तो यहाँ पर अगर आप इसे तेज़ आंच पर भूनते हैं ना तो क्या होगा, आटा है ना कच्चा रह जाएगा कितना भी आप करें। इसलिए बिल्कुल लो फ्लेम पर यानी कि बिल्कुल धीमी आंच पर आपको इसे तकरीबन चार से पाँच मिनट के लिए भूनना है। हल्की सी खुशबू आना शुरू हो जाएगी, कलर भी चेंज हो जाएगा आटे का। तो जैसे ही चार से पाँच मिनट हो जाए तो इसके अंदर हम डालेंगे एक कप जितना गुड़। तो यहाँ पर गुड़ आप ब्राउन वाला या फिर वाइट जो आपके पास हो वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं, पर ध्यान रखिएगा गुड़ जो है बारीक कटा हुआ होना चाहिए। इसे डालने के बाद अच्छे से आपको मिलाते जाना है और पकाते जाना है। गुड़ जो है जितना बारीक कटा होगा इतना जल्दी वो गल जाएगा, यानी कि मेल्ट हो जाएगा आटे के अंदर। तो बस इस तरह से मिलाते जाओ, तकरीबन तीन से चार मिनट तक और पका ले। तो यहाँ पर ये इंस्टेंट वाली सुखड़ी है। जैसे कि मैंने आपको कहा कि अचानक से मेहमान आ जाते हैं तो आप पहले भी ये बनाकर रख सकते हैं। और यहाँ पर देखिए अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसे हमें सेट करना है। तो एक थाली में मैंने थोड़ा सा घी लगा लिया है और ये जो सुखड़ी का मिश्रण है इस तरह से निकाल लेना है और इसे अच्छे से स्प्रेड कर लेना है, यानी कि फैला लेना है। उसके बाद देखिए एक कटोरी या फिर ग्लास ले लीजिए जिस, जिसका जो नीचे वाला पार्ट हो वो एकदम प्लेन हो सरफेस उसकी। इसे अच्छे से कर लीजिए। इसके बाद थोड़ी सी मैं इसके ऊपर ना खसखस डाल रही हूँ और खसखस डालने के बाद फिर से हम कटोरी को इस तरह से कर लेंगे, इसलिए ताकि खसखस अंदर तक चली जाए, यानी कि पॉपी सीड। और बस ऐसे ऐसे करने के बाद अभी ये ना गरम गरम ही है सुखड़ी, तो इसमें हम कट लगा लेंगे, क्योंकि ये गुड़ की बनाई हुई कोई भी चीज़ में ना आपको जब ये गरम हो तभी इसके टुकड़े कर लें, ठंडी होने के बाद ये थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है इसके टुकड़े करना, तो बस इसे आधे से एक घंटे के लिए ठंडा कर ले, उसके बाद इसके टुकड़े कर ले। तो तैयार है बढ़िया सी और झटपट से बनने वाली सुखड़ी। और चलिए अब बना लेते हैं बढ़िया सी फुली फुली एकदम सॉफ्ट गेहूँ के आटे की रोटियाँ। उसके लिए बाउल में आपको डाल देना है तीन से चार कटोरी जितना गेहूँ का आटा, जितनी आपको रोटियाँ बनानी उस हिसाब से आप आटा लीजिए। इसी के साथ स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा तेल, आप तेल की जगह पर घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छे से मिलाने के बाद थोड़ा थोड़ा कर कर पानी डालेंगे और आटा गूंद लेंगे। तो जो आटे की रोटियाँ होती है ना, उसके लिए जो आटा होता है ना ही ज़्यादा सख्त होता है ना ही ज़्यादा नरम होता है। मीडियम आटा गूंद कर आपको तैयार करना है। उसके बाद थोड़ा सा देखिए इस तरह से तेल लगा लेना है और इसे अच्छे से एक बार मसल लेना है। अच्छे से देखिए इस तरह से मसल लीजिए और इसे देखिए मसलने के बाद ना इसके ऊपर बिल्कुल थोड़ा सा और हम तेल लगा लेंगे और इसे ढककर पाँच से दस मिनट के लिए रख देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पाँच से दस मिनट हो गए हैं तो ढक्कन को हटा लीजिए और देखिए बढ़िया सा आटा हो गया है। बस इसे एक बार और हम अच्छे से मसल लेना है और मसलने के बाद थोड़ा सा आटा लेंगे, दोनों हाथ के बीच में से हम अच्छे से मसल लेंगे। अब रोटियाँ आपके ऊपर है, आप कितनी बड़ी बनाते हैं कितनी छोटी बनाते हैं। मैं यहाँ पर हर बार मीडियम रोटी बनाती हूँ। ऊपर सूखा गेहूँ का आटा छिड़कना है और इसे थोड़ा सा बेल लेना है। थोड़ा सा बेलने के बाद थोड़ा सा तेल लगा लीजिए, आप चाहे तो घी भी लगा सकते हैं। इसे फिर से लपेट लेना है। अब इसके ऊपर फिर से सूखा आटा छिड़कना है या फिर इस तरह से लगा लीजिए और इसे आपको बेलना है। तो जो रोटी है ना उसे ज़्यादा मोटा बेलेंगे तो वो सेकने में कहीं ना कहीं से कच्ची रह जाएगी। अगर बिल्कुल पापड़ जैसा पतला बेलेंगे तो क्या होगा, रोटी टूट सकती है जब आप इसे सेकेंगे। तो मीडियम बेले, ना ही ज़्यादा मोटा ना ही ज़्यादा पतला। उसके बाद गरम तवे पे डाल दे, दोनों तरफ से अच्छे से सेक के देख सकते हैं रोटी एकदम बढ़िया सी फूल रही है, एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट रोटी है। रोटी किनारों से अच्छे से सेकने के बाद इसके ऊपर आप चाहे घी लगाएं, मक्खन लगाएं, तेल लगाएं, वो आपके ऊपर है। मैंने तेल लगाया। लीजिए तैयार है बढ़िया सी ये थाली। मेहमान तो खुश हो ही जाएंगे, आप अपने लिए भी बना सकते हैं कभी मज़ेदार खाना है तो। और ये जो इंस्टेंट वाली सुखड़ी है ना, आप इसे काफ़ी दिनों तक स्टोर कर सकते हैं, तो पहले से भी आप इसे बना सकते हैं। तो आप इस पूरी थाली को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट्स में बताइएगा कि आपको ये मेरी रेसिपीज़ कैसी लगी है। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।